पतना विपक्षी एकता बैठक पर आगई बीजेपी की घंखोर परतिक्रिया अज वो राजनेतिक दल जो एक दूसरे को आँख नहीं सुहाते थे तो एक अत्रित हुए इसमृती इरानी और सुशील मोदी ने बैठक को क्यों बताया टाय टाय फिश स्वार्थ का ये गडबंधन बहुमुखी है आज वो राजनेतिक दल जो एक दूसरे को आँख नहीं सुहाते थे एक अत्रित हुए एक ऐसे संकल्प के साथ जो भारत को आर्थिक प्रगती से वंचित कर पाये स्वार्थ का ये गडबंधन बहुमुखी है और संबाद अलग अलग शैली में करता है और ये मुद्दा नहीं नहीं तो था सिल शेरिंग का मुद्दा था कि नेता कौन होगा उस पर क्या चर्चा होई आकरी क्या देश के जनता नहीं जानना चाहेगी कि नितिश कुमार या अर्विंद केजरिवाल या राहूल गांदी कौन होंगे नरिदर मोधी का मुकाबला करने माले तो ना तो नेता के बारे में कोई चर्चा होई ना ओर्डिनेंस के मुद्दे पर कोई सहमती बनी ना तो नहीं कोई कन्वेनर तय हुआ नहीं जे एजंडे के लिए कोई कमीटी बनी नहीं कोडिनेशन के लिए कोई कमिटी बनी इतना ही था कि अगला डियर टता हो गया कि फिर जुलाई के अंदर मिलेंगे तो इतना ही तो हुआ इस बैट अपने से निकला क्या यह बैटक तो टैंट टैंट फिस हो गई इस में से कुछ नहीं निकला जो है लेकिन उन्होंने कहा कि कस्मीर से कन्या कुमारी तक हम लोग एक साथ हैं और हम सीट सेरिंग का भी कर लेंगे, अभी तो सुर्वात हुई है, पहली बैठक हुई है, और पहली बैठक में इस बात पर सामती बनी कि हम साथ मिलकर चुनाव लड़ेंगे, यह तो पहले से बाहर का मतलब यह है कि हम चुनाव लड़ेंगे, कॉंग्रेस हमकी हमारी मदद करें, यानि बंगाल में कॉंग्रेस चुनाव न लड़े, वो हमारी मदद करें, यूपी के अंदर अखले शाद हो चुनाव लड़ेंगे, और कॉंग्रेस उनकी मदद करें, दिल्ली में और पंजा माल लीजिए कि आज जो सामती मनी के हम मिलकर चुनाव लड़ेंगे और मिलकर चुनाव लड़ते हैं 2024 में तो आप परणाम क्या देख रहे हैं क्या प्रणाम इसके पहले भी तो यूपी के अंदर मिलकर चुनाव लड़े थे ना तो क्या परणाम निकला एक बात और RLD जो है वो इस बैठक में शामिल ही नहीं हुई उत्तरप्रदेश के इंदर इक बहुत महतपुन घंटक है कर रहे हैं तीन दल है जिनके सुने एंपिया लोग सबामें दो दल है जिनका क्यों एक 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 एंपिया लोग सबामें दो दल है जिसके तीन है और एक क्यों दो है तो कुल में लाकर ग्यारा दल ऐसे हैं इसे बैठक वे चार दलों को छोड़ दें पंदर दल शामीर तो ग्या कि परदानमंत्री का कौन दाविदारों का नाम तय करेंगे नितीज जी को तो बड़ी उमीद थी कि उनका नाम कनवेणर की उर्प में घोशित किया जाएगा लेकिन कहा उनका नाम कनवेणर की उर्प में घोशित किया गया इसलिए चाहिए मैनिफेस्टों की बात हो common minimum program की ब कि अवन अच्छी चे गुड़ी गुड़ी बाते गोल मटवल बाते मिल कर लड़ेंगे मिल कर हरा देंगे नरद्र मुदी को अगली बैठा का ढटाय हो गया फिर अगली बैठा को फिर इक और इता हो जाएगा इस तरह की विपक्शी एकता की बैटकों से बीजेपी की शेय करे